चलो आज बनाते हैं ये सर्दियों में गर्मा गर्म से और एकदम क्रिस्पी समोसा रोल्स। ये वाले जो समोसा है ना, ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और एकदम खस्ता बनते हैं, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो इसके लिए सबसे पहले इसका डो बनाएँगे, जिसके लिए बोल में डालेंगे मैदा, नमक, थोड़ी सी अजवाइन, इसे क्रश करके डाल देंगे और फिर इसमें ऑयल ऐड करेंगे तो आटा इस तरह से बनना शुरू हो जाएगा। फिर इसमें पानी डाल के इसका डो बना लेंगे और इसे रेस्ट करने के लिए रख देंगे। फिर बनाएँगे आलू मसाला, जिसके लिए थोड़े से ऑयल को गर्म करके इसमें डालेंगे जीरा, साथ में डालो कद्दूकस किया हुआ अदरक, बारीक कटी हरी मिर्च, थोड़ा सा बारीक कटा प्याज डाल के पका लेंगे। फिर डालेंगे धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला, भुना जीरा पाउडर और बस इसे मिक्स करेंगे और इसमें उबले हुए आलू को मैश करके डाल देंगे। और साथ ही में मैं थोड़ा सा पनीर और थोड़े उबले हुए मटर भी डाल रही हूँ। नमक डालेंगे, साथ में थोड़ा सा अमचूर पाउडर या फिर नींबू का रस डाल सकते हो आप। इसे बस अच्छे से मिक्स और मैश करेंगे तो ये आलू मसाला तैयार हो गया है। अब ये जो डो बनाया था इसमें से छोटा छोटा सा पोर्शन लेंगे और इसको पहले ओवल शेप में बेल लेंगे। फिर चाकू के साथ में इसके एक साइड पर इस तरह से कट्स लगाएँगे और अब ये आलू मसाला लेंगे, इसको रोल की शेप देंगे और इसको एक साइड पर इस तरह से रख देंगे। फिर इस डो के ऊपर सारी साइड्स पे पानी लगाएँगे, सेंटर में भी थोड़ा पानी लगा देंगे और इसको इस तरह से उठाएँगे, यहाँ पे सील करेंगे और साइड्स को उठाते हुए सेंटर में ला के सील करेंगे और फिर आगे की तरफ रोल करके इसका रोल बना लेंगे। तो बस ये समोसा रोल तैयार हो गया है। अब हम इसे गर्मा गर्म तेल में फ्राई कर देंगे तो बस तैयार हो जाएँगे आपके क्रिस्पी से समोसा रोल्स। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं ये, ट्राई करो। रेसिपी पसंद आई हो तो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करना।